रिसेंटली महाराष्ट्र में samruddhi mahamarg खुला, जहां पर इसकी ओपनिंग के कुछ दिनों में ही मल्टीपल टायर बर्स्ट इंसिडेंट्स हमें देखने के लिए मिले, जिसकी वजह से एक्सीडेंट्स भी हुए। और ये आने के तुरंत बाद मुझे कुछ कमेंट्स भी आने लगे जहां पर कहा गया था कि गवर्नमेंट ने expressway पर गाड़ी ले जाने के पहले nitrogen टायर में भरना कंपलसरी कर देना चाहिए। तो ऐसा क्यों? जनरली टायर बर्स्ट तब होता है जब टायर की हेल्थ खराब हो, टायर ठीक से प्रॉपर प्रेशर मेंटेन नहीं कर पा रहा हो, या टायर प्रॉपर प्रेशर के साथ में हीट भी हो गया हो। और nitrogen इन्हीं दिक्कतों को सॉल्व करता है। Nitrogen के मॉलिक्यूल्स जनरली एयर में जो कॉम्बिनेशन ऑफ मॉलिक्यूल्स होता है ऑक्सीजन, nitrogen, दूसरे गैसेस का, उससे बड़े होते हैं, जिसके कारण nitrogen टायर अपना प्रेशर मेंटेन करता है। इसमें से टायर जो है वो लीकेज होता ही नहीं है बहुत लंबे समय तक, और इसके लिए लंबे जर्नीज के दौरान भी टायर प्रेशर मेंटेन रहता है। इसके वजह से टायर की हेल्थ भी अच्छी रहती है, क्योंकि खराब प्रेशर के साथ में टायर की हेल्थ खराब होती है, वो जल्दी घिसता है, और इसके वजह से बेटर सेफ्टी और गाड़ी को बेटर माइलेज भी मिलता है।